दोस्तों, क्या body builder Tonio Burton Nick Walker को defeat कर सकते हैं 2024 न्यूयॉर्क प्रो में? 2024 न्यूयॉर्क प्रो अप्रोच कर रहा है और दो चैंपियंस ओपन क्लास डिवीजन के सेट डाउन हो चुके हैं फॉर द शो. एक रिसेंट यूट्यूब वीडियो में डेनिस जेम्स और माइलॉज सरसेव ने डिबेट की कि क्या Tonio Burton defeat कर सकते हैं Nick Walker को मई 18 को in New York pro show. Nick Walker के लिए ये अनयूजुअल सीजन रहा है क्योंकि वो 2023 ओलंपिया में कम्पीट नहीं कर पाए काफ और हैमस्ट्रिंग टीयर की वजह से। Nick Walker ने 2021 न्यूयॉर्क प्रो टाइटल को जीता था और उसके बाद दो बार चैंपियन रहे मिस्टर ओलंपिया में कम्पीट करने से पहले। इस साल के मिस्टर ओलंपिया में कम्पीट करने से पहले Nick Walker ने अनाउंस किया कि 2024 न्यूयॉर्क प्रो में वो एंट्री करेंगे। इस well known 2024 New York pro में आपको Tonio Burton जैसे बॉडी बिल्डर भी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने रिसेंटली फिनिश किया था second place behind Rafael Brandao at the Arnold Classic South America show. Fans को एक और बैटल देखने में मिलेगी between body builders Nick Walker and Tonio Burton. दोनों बॉडी बिल्डर्स को देखकर ऐसा लगता है कि ये ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है वॉकर के लिए कि वो हार जाएं in New York pro show, but ऐसा हो सकता है अगर Nick Walker स्टेज पर आएँ अपनी ऑफ फिजिक के साथ। दूसरी तरफ Nick Walker ने अपनी प्रेपरेशंस को ओपन कर लिया है न्यूयॉर्क प्रो शो के लिए। उन्होंने इनकॉर्पोरेट किया Dorian Yates style training split को, जहां वो रूटीन में फेलियर तक एक्सरसाइज कर रहे हैं टू स्टिमुलेट मसल ग्रोथ। इसके साथ साथ वो कंसिस्टेंटली कार्डियो ट्रेनिंग को भी इंक्लूड कर रहे हैं to dietary changes. Nick Walker इस bodybuilding शो के लिए 100% एफर्ट डाल रहे हैं ताकि वो इस शो को जीत पाएँ और इस ईयर वो मिस्टर ओलंपिया की स्टेज पर कम्पीट कर पाएँ। दोस्तों, आपके क्या थॉट्स हैं कि क्या Nick Walker इस बार न्यूयॉर्क प्रो शो को जीत लेंगे? आप कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं और करंटली आपको उनकी फिजिक कैसे लग रही है उसके बारे में भी आप अपने थॉट्स शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट है अबाउट wesley vissers, जिन्होंने शेयर की top 3 exercises for golden era biceps. Dutch body builder Wesley Vissers एक मेजर फैक्टर रहे हैं इन क्लासिक फिजिक, क्योंकि उन्होंने रिसेंटली अर्नोल्ड क्लासिक टाइटल को जीता है। wesley vissers ने अर्नोल्ड क्लासिक में रेमन को बीट करके वो टाइटल एक्वायर किया था। wesley vissers ने रिसेंटली एक अपडेट दी है कि कैसे वो ट्रेन करते हैं और कौन-कौन सी टॉप 3 मूवमेंट्स रहेगी Golden era Biceps को बिल्ड करने के लिए। अकॉर्डिंग टू वाइजर्स, वो कंप्लीट करते हैं बाइसेप्स ट्रेनिंग को after warming up with a back workout. Vissers के अकॉर्डिंग फर्स्ट एक्सरसाइज है केबल बाइसेप्स कर्ल्स, जो काफ़ी अच्छी एक्सरसाइज है Golden era Biceps को बिल्ड करने के लिए। इस एक्सरसाइज के आप 12 से 20 रेपिटेशंस के 2 से 3 सेट्स परफॉर्म कर सकते हैं। Exercise number 2 is concentration curls. Concentration curls भी one of the best exercise है बाइसेप्स बिल्ड करने के लिए। इसके भी आप 15 से 20 रेपिटेशंस के 2 से 3 सेट्स परफॉर्म कर सकते हैं। और थर्ड एक्सरसाइज है डंबल हैमर कर्ल्स, जो बाइसेप्स के साइज को बढ़ाने के लिए one of the best exercise है। इसके भी आप 15 से 20 रेपिटेशंस के 2 से 3 सेट्स परफॉर्म कर सकते हैं अपने ओवरऑल Golden era Biceps को बिल्ड करने के लिए। इसके साथ साथ वाइजर्स ने शेयर किया कि वो परफेक्ट शेप, कंडीशन और proportions of golden era talent like Arnold prepare करना चाहते हैं और एज ए लीडिंग कैंडिडेट वो चैलेंज करना चाहते हैं क्रिस बमस्टीड को on 2024 mister Olympia stage और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा 2024 ओलंपिया में इन दोनों को कम्पीट करते ऑन स्टेज देखना। सो गाइज, ये थी कुछ information about bodybuilding industry. Information useful लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें and subscribe our YouTube channel for more related videos. Till then stay fit and stay healthy.